तो देखिए इस वीडियो में जानेंगे ibugesic plus syrup के बारे में, सस्पेंशन के बारे में कि भाई कितने बड़े बच्चे में देना चाहिए, इसको क्यों देना चाहिए, कौन सी प्रॉब्लम में काम आता है, इसकी डोज कितने दे, क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं, सावधानी क्या बरते। वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों ibugesic plus एक ब्रांड आता है सिप्ला कंपनी का। ये टेबलेट फॉर्म में भी आती है और पीने की सिरप फॉर्म में भी आती है। पीने की सिरप जो आती है दोस्तों ये दो स्ट्रेंथ में आती है, एक छोटी शीशी आती है, एक साठ एम एल की शीशी आती है। साठ एम एल की प्राइस की बात करूँ तो करीब करीब चालीस रुपये एम आर पी के आसपास ये मिल जाती है, यानी ज़्यादा महंगी नहीं है, सस्ती है। इसको छोटे बच्चों के डॉक्टर जो होते हैं वो छोटे बच्चों में प्रिस्क्राइब करते हैं, चाहे वो इन्फेंट बेबी हो यानी न्यू जन्मा बच्चा तीन महीने का, पाँच महीने का, आठ महीने का या एक साल का, या थोड़ा बड़ा बच्चा हो दो साल का, तीन साल का, पाँच साल का, छः साल का, आठ साल का, तो वहाँ पर इनको दिया जाता है। कभी भी दो तो अपने डॉक्टर की सलाह से देना चाहिए, जो बच्चों के डॉक्टर होते हैं उनकी सलाह से देना चाहिए, सेल्फ यूज नहीं करना है। तो बात करते हैं भाई क्यों देना पड़ता है बच्चे में, बच्चे को ऐसा क्या हो जाता है। तो दोस्तों इसके अंदर दो सोल्ट आते हैं, पहला है आइबुप्रोफेन और दूसरा है पैरासीटामोल। दोस्तों पैरासीटामोल आप जानते ही है एनाल्जेसिक होता है, एंटीपायरेटिक होता है, यानी पेन रिलीवर होता है और fever को कम करने वाला होता है। वैसे ही दोस्तों आइबु, आइबुप्रोफेन भी होता है। ये दोनों ही salt non steroid anti inflammatory drug के अंदर आते हैं, यानी N S A I D, short नाम है N S A I D के अंदर आते हैं। देखिए इसके अंदर जो दवाइयाँ आती है वो एक्चुअली करती क्या है कि वो रेडनेस को कम करती है, स्वेलिंग को कम करती है। कई कई बार बच्चे को चोट लग जाती है तो जब चोट लगती है तो वहां पर दर्द होता है, तो उस दर्द को कम करेगी। वहां पर अगर स्वेलिंग आ रही है तो स्वेलिंग को कम करेगी, लाल है, रेडनेस आ गई तो उसको भी कम करेगी। यही सेम प्रॉब्लम अगर दोस्तों बच्चे के कोई दांत में दर्द है उसमें भी दी जा सकती है, बच्चे के हेड है उसमें भी आप दे सकते हैं, किसी चीज़ की चोट लग गई है उसमें भी दे सकते हैं, बच्चे की कोई प्रॉब्लम है उसमें दर्द हो रहा है उसमें दी जाए, यानी किसी भी प्रकार का अगर कोई मस्कुलर पेन है, कोई मुरड़ लग गई है या बच्चे के बुखार है तो उसमें भी दी जा सकती है। कहने का मतलब है अगर बच्चे के कोई दर्द है, जैसे कि सोर थ्रोट का गले में दर्द है, कोई चणक लग गई है, मस्कुलर दर्द है, तो वहां पर आप दे सकते हैं। मस्कुलर पेन से लेके बुखार की प्रॉब्लम तक दे सकते हैं। कई बार बच्चे के फ्लू के कारण बुखार आ जाती है, कोई इन्फेक्शन हो, होता है उसके कारण बुखार आ जाती है, तो उसमें भी ये अच्छा काम करती है, बुखार को तुरंत कम कर देती है। अब बात करते हैं भाई कितना डोज दें। तो देखिए ये डोज तो डिपेंड करता है भाई बच्चे का बॉडी वेट कितना है, साथ में कौन सी मेडिसिन चल रही है, कंडीशन क्या है, ये सब कुछ देखा जाता है। बुखार ज़्यादा है तो थोड़ी डोज ज़्यादा हो सकती है, अगर दर्द कम है तो दर्द कम के हिसाब से या बुखार कम के हिसाब से डोज कम भी हो सकती है। अगर मैं मिनिमम डोज की बात करूं तो दोस्तों पाँच एम एल से लेके दस एम एल तक दी जा सकती है। ये जो डोज होती है दिन में दो तीन बार करके देनी पड़ती है। अगर छोटा बच्चा ज़्यादा है, पाँच महीने का, छः महीने का, तो वहाँ पर ढाई एम एल भी दी जा सकती है। छोटे बच्चों में वहाँ पर दिया जाता है जहाँ पर बच्चे के कोई टीका लगा हो, कोई वैक्सीनेशन हुआ हो, तो ये देखा जाता है, तो इस कंडीशन में काम करती है और इतनी डोज हो सकती है।
इसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि बच्चे को दस्त लग सकते हैं, बच्चे के कोई स्किन पर रेशेज दिख सकते हैं, बच्चा वोमिटिंग कर सकता है, या बच्चे को नींद आने में दिक्कत हो सकती है, पेट में दर्द हो सकता है। लेकिन ये बहुत ही कम चांस में होते हैं, बहुत ही कम चांस में होते हैं, हर किसी बच्चे में नहीं होते। फिर भी अगर बच्चे को दिक्कत हो रहा है तो डॉक्टर को जरूर बताना है। और दोस्तों कभी भी सेल्फ यूज नहीं करना है। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।